सिर्फ एक चुटकी शहद में मिलाकर खा लो, पूरी जिंदगी शुगर रोग, कोलेस्ट्रॉल, पेट के रोग, मोटापा, जोड़ों का दर्द, कमजोर आँखें और ये दिल से जुड़ी बीमारियाँ आपको कभी नहीं होंगी। नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसे चमत्कारी नुस्खे को लेकर आए हैं जिसका प्रयोग करके आप अपने शरीर को निरोगी बना सकते हैं और अपने शरीर को बहुत तरह की बीमारियों से बचा सकते हैं। दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए भी आपको सिर्फ दो ही चीजों की आवश्यकता है और यदि आप इन दोनों चीजों को मिलाकर खाते हैं तब आपको इसके चमत्कारी नतीजे दिखाई देंगे और आपका पूरा शरीर बिल्कुल निरोगी बन जाएगा। दोस्तों, यदि आपके शरीर की इम्यून पावर कमजोर है और आप अपने शरीर की इम्यून पावर रोगों से लड़ने की शक्ति को बढ़ाना चाहते हैं तब तो दोस्तों ये नुस्खा आपके लिए एक वरदान की तरह काम करेगा और आपके पूरे शरीर को निरोगी बनाने का काम करेगा, क्योंकि इससे आपके शरीर की इम्यून पावर बहुत अधिक बढ़ जाएगी। और दोस्तों, यह बात तो आप जानते ही हैं कि यदि आपके शरीर की रोगों से लड़ने की शक्ति अधिक होगी तब आप बहुत तरह की बीमारियों से बचे रहेंगे। दोस्तों, क्या आपके शरीर में बैड कोलेस्ट्रॉल बहुत अधिक बढ़ा हुआ है या आपका कोलेस्ट्रॉल इम्बैलेंस है और आप अपने इस कोलेस्ट्रॉल की समस्या का इलाज करना चाहते हैं, जिससे कि आपको ना तो कभी हार्ट ब्लॉकेज आए और ना ही आपको हार्ट अटैक आए। और दोस्तों, इसके साथ में आप अपने दिल को भी मजबूत बनाना चाहते हैं, इस हार्ट अटैक से हमेशा के लिए बचे रहना चाहते हैं, तो दोस्तों तब भी ये नुस्खा आपके लिए एक वरदान की तरह काम करेगा। दोस्तों, इस नुस्खे को लेने से आपके शरीर का खून शुद्ध होगा और यदि आपके शरीर का खून शुद्ध होगा तो वो आपके कोलेस्ट्रॉल को भी बैलेंस करने का काम करेगा। इस नुस्खे को लेने से आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल सही होगा, जिससे आपको ना तो कभी हार्ट ब्लॉकेज होगी ना ही आपको हार्ट अटैक आएगा। यानी ये कोलेस्ट्रॉल का इलाज करेगा, हार्ट ब्लॉकेज का इलाज करेगा और हार्ट अटैक का भी इलाज करेगा। दोस्तों, क्या आपको पेट से जुड़ी कोई बीमारी है या आपका पाचन तंत्र कमजोर है और आप इन पेट के सभी तरह के रोगों से बचना चाहते हैं, कब्ज, गैस और इस एसिडिटी का इलाज करना चाहते हैं, तब भी दोस्तों इस नुस्खे का आपने हर रोज सेवन करना चाहिए और आपने इसका सेवन हर रोज सुबह खाली पेट करना है। और यदि आप ऐसा करेंगे तो इससे आपको पेट के रोगों से छुटकारा मिल जाएगा, आपका पाचन तंत्र मजबूत बन जाएगा। दोस्तों, क्या आपको जोड़ों या घुटनों के दर्द की समस्या है और आप अपने जोड़ों को मजबूत बनाना चाहते हैं, तो दोस्तों तब भी ये नुस्खा आपके लिए एक वरदान की तरह काम करेगा और आपके इस जोड़ों के दर्द को बिल्कुल जड़ से खत्म करने का काम करेगा। दोस्तों, एक तो इस नुस्खे को लेने से आपके शरीर में कैल्शियम की कमी का इलाज होगा, जिससे आपके शरीर की हड्डियाँ मजबूत होंगी और दूसरा आपके जोड़ों और घुटनों का दर्द भी बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगा। दोस्तों, क्या आपका मोटापा बहुत अधिक बढ़ा हुआ है तो दोस्तों तब भी इस नुस्खे का आपको सेवन करना चाहिए। और यदि आप ऐसा करेंगे तो इससे आपके पेट की चर्बी मक्खन की तरह पिघल जाएगी। और दोस्तों यदि आपको कमजोरी है तो ये उसका भी इलाज करेगा, यानी आपके शरीर के वेट को बैलेंस करने का काम करेगा। अगर आपको अधिक मोटापा है उसको कम करेगा, यदि आपका वजन कम है तो उसको बढ़ाएगा, यानी आपके वेट को बैलेंस कर देगा। दोस्तों इतना चमत्कारी है ये नुस्खा। यदि आपकी आंखों की रोशनी कमजोर है तब आपकी आंखों की रोशनी को बढ़ाने का भी काम करता है। अब जानते हैं इस नुस्खे को बनाने की विधि और उसके बाद आपको बताएंगे कि ये डायबिटीज की बीमारी में कैसे काम करेगा। दोस्तों आपने क्या करना है, जो इस नुस्खे की मुख्य सामग्री है वो है दोस्तों दालचीनी। और दोस्तों दालचीनी के बारे में कौन नहीं जानता। दोस्तों दालचीनी को मसालों की रानी कहा जाता है। दोस्तों यदि आप दालचीनी का हर रोज सेवन करते हैं तब आप अपने पूरे शरीर को बिल्कुल निरोगी बना सकते हैं, चाहे आपके शरीर की कोई भी बीमारी हो। दोस्तों आप उसमें इस दालचीनी का प्रयोग कर सकते हैं और इस डायबिटीज की बीमारी का भी इलाज आप इस दालचीनी से कर सकते हैं। यानी आपके शरीर की हर तरह की बीमारी का इलाज करने में दालचीनी बहुत अधिक कारगर है। ये एंटी इन्फ्लेमेटरी तत्वों से भरपूर है। और दोस्तों वैसे तो दालचीनी अपने आप में ही एक पूर्ण औषधि है, लेकिन यदि आप इसका शहद के साथ मिलाकर सेवन करते हैं तब आपको इसके चमत्कारिक रिजल्ट दिखाई देते हैं। दोस्तों इसको लेने से आपका शरीर निरोगी बनता है, आपके शरीर की कमजोरी दूर हो जाती है। तो चलिए आपको बताते हैं कि आपने इसका सेवन करना कैसे है। दोस्तों आपने क्या करना है, एक चुटकी से लेकर आधे छोटे चम्मच तक आप दालचीनी का प्रयोग कर सकते हैं। ये आपने लेनी है एक कटोरे में, उसमें आपने एक चम्मच शुद्ध शहद लेना है और उसमें अच्छी तरह से दालचीनी को मिला देना है। दोस्तों ये हो गया आपका नुस्खा रेडी। अब जानते हैं इसके सेवन की विधि। दोस्तों आपने इसका सेवन हर रोज सुबह खाली पेट, यानी कि आपने बासी मुंह इसका सेवन करना है और इसके लेने के बाद आधे घंटे के बाद आपने एक गिलास गुनगुना पानी जरूर पीना है। ये हो गया वो कंप्लीट नुस्खा। या आप एक गिलास गुनगुने पानी में इसको मिलाकर भी सेवन कर सकते हैं। जिस मर्जी तरीके से आप सेवन करें, पर आप करना है हर रोज। और दोस्तों अब जानते हैं कि ये नुस्खा डायबिटीज में कैसे काम करेगा। दोस्तों यदि आपको पहले से शुगर की बीमारी है तब आपने शहद का प्रयोग नहीं करना है। तब आपने क्या करना है, एक चुटकी से आधा चम्मच दालचीनी पाउडर लेकर ऐसे ही फांकी मार लेनी है और ऊपर से हल्का गुनगुना पानी पीना है, या एक गिलास पानी में उसको उबाल कर भी आप सेवन कर सकते हैं। लेकिन यदि आपको डायबिटीज की बीमारी नहीं है और तब आप इसका शहद के साथ सेवन करें, तब आपको जिंदगी भर ये डायबिटीज की बीमारी होने के चांसेस बहुत अधिक कम हो जाते हैं। इतना कारगर नुस्खा है, यानी कि आपको जिंदगी भर ये शुगर की बीमारी से बचा कर रखेगा। दोस्तों तो देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाएं और इस नुस्खे का प्रयोग करें और अपने पूरे शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दें, हर तरह की बीमारी से बच जाएं। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी SUBSCRIBE कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए, ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।